Hey friends, welcome to Health Maange More. आज की recipe है super delicious dry fruit milk shake की, जो ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है। साथ ही फास्टिंग में भी आप ये recipe ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि इससे पूरा दिन आप एनर्जेटिक फील करेंगे। तो ये डिलीशियस मिल्क शेक बनाने के लिए एक बाउल में हमने लिया है एक गिलास नॉर्मल पानी और इसमें पाँच अंजीर को पहले अच्छे से वॉश कर लिया है, उसके बाद इसमें हम डाल देते हैं। साथ ही इसमें हमने डाले हैं दस से बारह पिस्ता, आठ दस काजू के टुकड़े लिए हैं, छः यहाँ पर ये खजूर लिए हैं। खजूर के बीज इस तरह से निकाल लेते हैं। तो सभी खजूर को डी सीड करके बीज निकाल के हम भिगो देते हैं। तो खजूर और अंजीर हमारे खून को बढ़ाने वाले होते हैं। दस से पंद्रह किशमिश ली हैं और पाँच छः इलायची के दाने भी इसमें हमने डाल दिए हैं। साथ ही कुछ पंखुड़ियाँ हम डालेंगे केसर की, तो केसर इलायची इसके फ्लेवर को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। और एक अलग छोटे बाउल में हम बारह से पंद्रह बादाम भिगोएंगे। बादाम को अलग भिगोया है क्योंकि इसके छिलके हम उतारेंगे। तो ये सभी ड्राई फ्रूट्स को आप चाहें तो रात भर भीगने दें, और अगर आप इमरजेंसी में जल्दी में बना रहे हैं तो आप थोड़े ल्यूकवार्म वाटर में भिगो दें। तो कम से कम आधे से एक घंटा अगर ये ड्राई फ्रूट भीगेंगे तो इसकी न्यूट्रिशियस वैल्यू भी बढ़ जाएगी और ग्राइंड करने में भी आसानी रहेगी। तो मैंने रात भर इन ड्राई फ्रूट्स को भिगो के रखा है और बादाम के छिलके हम अब इजीली अलग कर सकते हैं। सभी बादाम के छिलके हम निकाल लेंगे। जो भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हैं, जैसे कि अखरोट वगैरह, वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब सभी ड्राई फ्रूट को हमने यहाँ मिक्स कर लेते हैं और इसे इस पानी सहित ही मिक्सर में हम ग्राइंड कर लेंगे। ये पानी को ना फेंकें क्योंकि इसके जो न्यूट्रिशनल पोषक तत्व हैं वो इसी में आ गए हैं, तो इस पानी को आप ना फेंकें और इसे प्रॉपरली ग्राइंड कर लें। तो रात में अगर हम ये ड्राई फ्रूट भिगो देते तो सुबह ब्रेकफास्ट में आप इसे बना सकते हैं। बच्चे भी इसे पसंद करेंगे और बच्चों को ड्राई फ्रूट खिलाने का ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो देखिए एक फ़ाइन पेस्ट बन गया है, सभी ड्राई फ्रूट अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं। अब इसमें आप मिल्क डालेंगे तो कोई भी नॉर्मल मिल्क हम ले सकते हैं, और नॉर्मल मिल्क नहीं आप यूज़ करना चाहते तो आप आलमंड मिल्क या कोकोनट मिल्क भी ले सकते हैं। तो दो से ढाई ग्लास यहाँ पर ये दूध डाला है। ठंडा मिल्क शेक बनाना जा चाहते हैं तो थोड़े से आइस क्यूब भी यहाँ ऐड कर सकते हैं। और अब इसे भी एक बार प्रॉपरली चर्न कर लेंगे। तो ये मिल्क शेक इसका जो कलर है वो भी बहुत अच्छा आता है और हमने इसमें बिल्कुल भी शुगर या जैगरी नहीं डाली है। अगर आपको मीठा पसंद है तो आप थोड़ा हनी इसमें ऐड कर सकते हैं या जैगरी भी डाल सकते हैं। हमने मीठे जो खजूर भी हमारे मीठे थे और अंजीर, किशमिश, इनसे वैसे ही अच्छा मीठा हो जाता है और बहुत अच्छी कंसिस्टेंसी इसकी आई है। ग्लासेस में हम सर्व करेंगे। तो एक पूरा ग्लास अगर आप मॉर्निंग में लेते हैं तो इससे आपको पूरा दिन एनर्जी मिलेगी और ज़रूरी मिनरल्स, प्रोटीन और विटामिन्स भी मिलेंगे। इसे आप गार्निश करें कटे हुए बादाम से, या देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। थोड़े से आप नट्स सीड्स भी डाल सकते हैं, पंपकिन या सनफ्लावर सीड्स से भी गार्निश कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Drink healthy, stay safe, bye bye, thanks for watching.